नमस्कार स्वागते आप सभी का आप देखने हैं लोगतंत्र मैं हूँ प्रीती बिहार के सियासी रण में त्योहार के चलते प्रचार की मंद पड़ी रफ्तार आज से फिर रवा होगी बीजेपे अद्धक्ष अमिच्छा की आज बिहार में कई रैलिया होंगी वही महागडबंधन के लिए नितीश कुमार और लालू की जन सभाई भी होंगी विदेश राज्यमंत्री वीके सिंग के मयान पर बिहार की सियासत गर्मा गई है तो दाल को लेकर भी बहस जोर उपर है लोगतंत्र में दावों और वादों के साथ बिहार की जमीनी हक्किकत और मुन्यादी मुद्दों पर भी होगी बात आईए लोगतंत्र के शुरुआत करते हैं हेडलाइन्स के साथ योहार के बाद चुनाव प्रचार में तेजी बीजेपी अद्धेश अमिच्छा की आज कई जन सभाई नितीश लालू की भी रह लिया विदेश राज्यमंत्री वीके सिंग के बयान पर बिहार में सियासत तेज महागडबंदन ने केंदर सरकार से पूछा सबाद दाल के दाम पर बीजेपी नेता सुशील मोधी के राज्य सरकार पर आरोप कहा जमाखोरों पर कारवाई नहीं कर रहे हैं नितीश कुमार त्योहार के बाद बिहार में आज से तीसरे, चौथे और पाँचवे चरण के लिए चुनाव प्रचार में तेजी आएगी ब्युजेपी अद्धक्ष अमिच्छा आज बिहार में कई रैलियों को संबोधित करेंगे तो केंद्रे मंत्री भी प्रचार के रण में उत्रेंगे महागडबंदन के तरफ से मुख्यमंत्री नितीश कुमार और आरजेटी अद्धक्ष लालू प्रसाद यादव के जन सभाओ के कारिक्रम है बिहार विधान सभा चुनाओ के तीसरे दौर के लिए 28 अक्टूबर को मतदान होना है जब कि चौत्य और पांचवे दौर के लिए 1 नमबर और 5 नमबर को वोट डाले जाएंगे महागडबंधन के नेता नितीश कुमार और लालू प्रसाद यादव ने केंद्रिय मंत्री भी के सिंग के बयान की आलो चुना की है दोनों ही नेता उने सोशल मीडिया ट्विटर के जरीय कहा है कि केंद्रे मंत्री के बयान से देश आहत है लालू प्रसाद यादव ने इसे RSS की सोच बताया उन्होंने कहा कि RSS और BJP दोनों ही दलित विरोधी है इतना ही नहीं लालू यादव ने ये भी कहा कि 2013 में उन्होंने कहा था कि देश टूटेगा या रहेगा इसका फैसला देश की जनता को करना है उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि देश की जनता उनकी बात को अंसुना किया और ये उसी का नतीजा है और इसस प्रमुक मुहन भागवत के आरक्षन से जुड़े बयान पर बिहार में सियासर एक बार फिर तेज हो गई है संग के नबवे स्थापना दिवस पर उन्होंने बाबा साहिब भीमरा अंबेड कर का नाम लिया तो आरक्षन का मुद्दा फिर सुर्खियों में आ गया भारत रत्न डॉक्टर भाबा साब अंबेड कर की एक सो पचीस की जन्म जेहंदी का वर्ष चल रहा है सामाजिक विशमता के खिलाफ उन्होंने जिवन भर संगर्श किया स्वतंत्र भारत के समीधान में उस विशमता को आर्थिक और राज़नीतिक दुर्ष्टी से जड़मूल से उखाड देने वाले ऐसे प्रावधान करके वो गए क्या मोदी जी अब बताएंगे के मोहन भागवत जी जो दलितों और पिछडों के आरक्षन को वापिस लेने की मांग करते आएं है अब क्या नरिंदर मोदी साहब और आदर्णिय मोहन भागवत साहब एक ही पेज पर हैं क्योंकि अब तो वो दोनों सहमत हैं आज तक क्यों नरिंदर मोदी जी ने मोहन भागवत जी के बयान को खारिज नहीं किया तो दूसरी और बीजेपी ने आरक्षन पर फिर से अपना रुख साफ किया दरसल आरक्षन के मामले ने उस वक्त तूल पकड़ा जब बिहार चुनाओं से पहले आरसस प्रमुक ने एक इंटर्विव में आरक्षन पर विचार करने की बात कही हलाकि इस बयान के बाद महागडबंधन के नेताओं ने बीजेपी और आरसस को पिछड़ा विरोधी करार दिया था बिरो रिपोर्ट राज़े सभा टीवी जीडी वद्धक्षर अदियादव ने कहा है कि बिहार का चुनाओं पर नाम आरक्षर के मुद्धे का कोटा लाभारतियों के पक्ष में स्थाई रूप से पैसला कर देगा उन्होंने कहा कि बिहार चुनाओं में सामाजिक गैर बराबरी और विकास दोनों ही मुद्धे मेतपूर हैं और इस बार पर भी जोड़ दिया है उन्होंने कि बिहार में बहुत संख्यक लोग आरक्षर श्रिणी में आते हैं उन्होंने आरेसेस प्रमुक मोहन भागवत के बयान का भी जिक्र करते हुए कहा कि आलक्षर पर दिये गए बयान से दल्लेत और पिछले वर्ग पर व्यापक असर पड़ा है बीजेपी ने ता सुशील मोदी ने डाल की बढ़ी कीमतों के लिए राजज सरकार को दोषी ठराया है सुशील मोदी ने कहा कि मुक्षि मंतरी नितीश कुमात जमाखोरों पर कार Olivia नहीं कर रही है जिसकी वज़े से डाल की कीमत राजजिमें बढ़ी हुई है उन्होंने का कि नितीश कुमार जान बूजगर ऐसे लोगों के खिलाफ कोई ख़दम नहीं उठा रहे है बिहार विधान सभा चुनाव में महंगा या बड़ा मुद्दा बन गया है लिए और केंदर सरकार को गहर रहा है महागडबंदन के निता हर चुनावी सभा में मुद्दा उठा रहे है तो एंडिये के निताओं को मजबूरन जवाब देना पड़ रहा है कहते हैं चुनाव में मुद्दो का महत्व बहुत होता है और इसकी बानगी बिहार चुनाव में भी देखने को मिल रही है महंगी दाल और महंगाई चुनाव में ऐसा मुद्दा बना है कि केंद्र सरकार के बड़े-बड़े मंत्रियों को जवाब देना पड़ रहा है महागडबंधन के नेता इस बड़े मुद्दे को हाथ से निकलने नहीं देना चाहते है चुनावी बयार को तेज करने के लिए अब महागडबंधन केंद्रिय मंत्रियों के स्तीफे माल रहा है बिहार के मुख्यों मंत्री निदेश कुमार खुल कर केंद्र सरकार को चुनौती देते हुए पूछ रहे हैं कि बाकी राज्यों में क्यूं बढ़ी हुई है दाल की कीमते उधर केंद्र सरकार के मंत्रियों को जवाब देना भारी पर रहा है देश की बाकी राज्यों की तरहे बिहार की जनता भी महंगाई से त्रस्थ है परिशानी तो आम आदमी को उठाना पड़ता है क्योंकि इतने महंगे हैं कि बजट किसी तरह आदमी के गवड़ा गया है विहार में अभी तीन चरणों में मतदान होना बाकी है ऐसी में चुनावी मैदान में उत्री सभी पाठियां मुद्दे को बड़ा बनाने और जनता को लुभाने में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है आपने देखा कि कैसे दाल को लेकर सियासत तेज हो गई है आम जनता भी दाल की कीमतों को लेकर खासी परिशान है दाल की कीमतों का चुनाव पर क्या असर है और इस पर आम लोगों का क्या कहना है देखे इस रपोर्ट में दिल्ली से लेकर पटना तक महंगी दाल लोगों की जुबान पर है बिहार चुनाओ पर पूरे देश की निगाहें हैं लिहाजा मुद्दो के बाजार में इस वक्त दाल पर चर्चा सबसे जादा हो रही है लेकिन महंगी दाल का शिकार सबसे ज़ादा आम लोग हो रहे हैं इन्हें पहले प्याज ने रुलाया और अब दाल दर्थ दे रही है बिहार के मुतिहारी के बाशिंदों की माने तो ये मुद्दा उन्हें वोट डालते वक्त भी याद रहेगा महंगी दाल से गोपाल गंज के बाशिंदे भी परेशान है आम लोग महंगी दाल से परहेज कर रहे हैं तो उसका असर दुकांदारी पर भी पड़ रहा है आलम ये है कि बाजार में दो से तीन कुइंटल दाल की विक्री आज 30-40 किलो से ज़ादा नहीं बढ़ पा रही बिहार चुनाव में महंगी दाल को लेकर इस वक्त जबरदस्त आरोप प्रत्यारोप चल रहा है केंद्र सरकार महंगी दाल का ठीक रा राज्य सरकार पर फोड रही है तो नितीश कुमार केंद्र की नितियों को जिम्यदार ठहरा रहे है मंचों से लेकर सोशल मीडिया तक महंगी दाल के मुद्दे पर सियासत हो रही है ब्यूरो रिपोर्ट राज्य सभा टीवी और इस समय हमार साथ पटना से हमारी समवारता कृती मिश्णा जुड़ी है उनका हम रूख करेंगे पृती कल दशारा के बाद आज से फिर प्रचार जोर पकड़ेगा आप बताएं हमें कि आज कौन से बड़े नेता कहां कहां रेलिया करने वाले पूरी जान फूकने की कोशिश करेंगे आज जन सभाएं शिडियूर्ड है अमिच शाह की, नितिश कुमार की, लालु प्रसाद यादव की साथी आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि राहूल गांधी भी यहाँ पर चुनापरचार करने में जुटेंगे तो कई न कई हर पार्टी हर तरह से कोशिश करेगी वोटरों को लुभाने की तीसरे चौथे पाचवर चरण के पहले और जो सियासत अब कल भी हमने जो तमाम सरगर्मिया देखी है कृती अब वीके सिंग के बयान को लेकर भी अब हमले किये जा रहे हैं माना जाए एक के बाद एक एक के बाद एक बीजेपी लगातार उसको डिफेंसिव मुद्रा में कहा जा सकता है देखे प्रिती इस स्टेटमेंट के बाद कहीं ना कहीं बीजेपी बैक फूट पर आ गई है लेकिन वीके सिंग ने कल कैटेगोरिकली कह दिया था कि उनके स्टेटमेंट का ये कोई मतलम नहीं था उन्होंने ये भी कहा कि अगर लोगों को इससे परिशानी पहुची है तो वो इस बात के लिए माफी मांगते हैं बीजेपी भी उनका बचाफ करते हुए नजर आई लेकिन बिहार के चनाओं की बात करूं तो लालू प्रसाद लियादव ने करणा हम्रा बोलते हुए वीके सिंग पर कहा है कि देश जिस मुहाने पर खड़ा है उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी के मंत्रियों की बेजुमानी से देश की रिड की हड़ी तूट सकती है वही नितिश कुमान ने भी टूट कहा कि ये बहुती सेंसलेस बयान था सिर्फ नितिश और लालू ही नहीं जो बीजीपे के एलाई भी हैं चाहे हम जितन राम मानजी की बात करें या राम विलास पासवान की बात करें जितन राम मानजी ने तो ये तक कहा कि जो दलितों प तेज होती हुई नजर आ रही है विहार में जी प्रिती तमामा और जानकारियां आपसे हम लेंगे फिलाल आप हमाई साथ बने रहे हैं यहाँ पर अभी हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे विहार विधान सब्सक्राइब में महिलाओं की भूमिका के बारे में इस अंक में हम आपको रूबरू करा रहे हैं अफ्रीका से जववन देशों का समू है अफ्रीका अफ्रीका में हो रहा है तेजी से विकास देखिए इंडिया अफ्रीका फोरम समिट के अफसर पर बदलता अफ्रीका सिर्फ राच्यसभा टीवी पर बिहार में हर पार्टी सरकार बनाने का दावा कर रही है बीजेपी का कहना है कि बिहार की जनता विकास चाहती है राच्यसभा टीवी समवादाटा शिश्यर चौबे ने बिहार बीजेपी अद्रक्ष मंगल पांडे से खास बात की जिसमें उन्होंने विरोधी दलोपत जनता को गुमरह करने का रोब लगाया है मंगल जी राच्यसभा टीवी में आपको स्वागत है सबसे पहला सवाल यह है कि जिस तरीके से विकास का मुद्दा गौनों के जादपात की बाते हो रही है राजमिती में उसको आप लोग किस तरीके से दे नहीं भारती जनता पार्टी विकास के मुद्दे पे ही के सामने करें कुछ लोग जरूर इस विकास के मुद्दे से बिहार के चुनाओं को भटकाना चाह रहे हैं दूसरी ओड़ले जाना चाह रहे हैं लेकिन अब बिहार की जनता भी समझदार हो गई है अब विकास से भटक के किसी दूसरे दिसा में नहीं जाएगी जो राजनिती की परिस्थिती जो भी हर में उठी है और लगवाग हर चुनाओं के हम लोग देखते हैं कि जो भासा की अंतरण जो होना चाहिए नियंतरण होनीं चाहिए हो देरे-देरे गडबर होती जा रही है राजनिती के वल चुनाओं तक नहीं होती है राजनिती पूरे देश को दिसा देती है और राजनिता जो होते हैं उन पे पूरे देश की नजर होती है हर राजनिता को अपने सब्दों के चैन में मर्यादा का ध्यान रखना चाहिए लेकिन दुर्भागे हम बिहार के लोगों का ऐसा जरूर है कि हमारे पास एक रास्टी जनता दल के नेता स्री लालू प्रसाज जी है जो कभी इसका ध्यान नहीं रखते हैं प्रशाज जी फिर क्यों आप भी कह रहे हैं कि कोई पिछडाई मुख्यमंत्री होगा आती पिछडाई होगा आप भी तु बोलने पर मजबूर हुए कहीं न कहीं लगता है कि लालू यादो इस बात को लेकर जनता के बिचकर अन्विंसिंग हो रहे थे यह जो विशय आप कह रहे हैं यह भारती जनता पार्टी का परल्यमेंटरी बोर्ड तै करेगा कि कौन मुख्यमंत्री होगा यह किसी नेता के विचार से यह तै नहीं होता है भारती जनता पार्टी के परल्यमेंटरी बोर्ड को यह अधिकार है कि वो यह तै करेगा कि हमार कि प हमाई बहुत अस्पस्ट है भारती जन्ता पाटी के नित्तों में इंडिये की सरकार बनने जा रही है लड़ाई इस बात के जो हमारी सरकार बनने है उसमें सत्ता पक्ष में सदस्यों की संक्हा Castle forming कितनी बढ़ती जाएगी कॉंग्रिस ने इता खुलाव नभी आज़ाद ने देश में मौजूदा माहौल पर चिंता जाहिर की और इसके लिए केंदर सरकार को जिम्मेदा ठहराया पूर्णिया में प्रेस कॉंफरेंस के जरिये उन्होंने केंदर सरकार और बीजेपी की कड़िया लोचना की उन्होंने कहा कि सीमानचल की जनता बीजेपी की राजनीती को खारच करेंगी असरमे कॉंग्रिस ने सीमानचल से काफी उम्मीदे लगा रखी है यहां M.I.M. के उतरने से माना जा रहा है कि राजनीतिक समीकरन पहले से काफी बदल गए है गुलाम रभी आजाद ने देश में सांपरदाइक तनाव परचंता जाहिर करते हुए कहा कि बिहार की जनता इसे नकारे की बिहार विदान सबाचुनाओं में महिलाओं की भूमिका बेहद एहम है तीसरे दोर में 71 महिलाओं सियासी ड़न में दावा आजमा रही है पहले और दूसरे चरण के चुनाओं से जादा है पटना जिले में सबसे जादा नौ सीटों पर एक से जादा महिला प्रत्याशी है ये सियासी समर है बिहार का बिहार चुनाओं के पहले और दूसरे चरण की वोटिंग हो चुकी है पहले दो दोर में पुर्शो की तुल्ना में महिलाओ का मतदान फीसदी जाता रहा मतदान केंद्रों पर लंबी कतारों में महिलाओ दिखी पहले दो दोर की बोटिंग में महिलाओ ने ये बता दिया किस बार चुनाओ में जीत हार में उनकी एहम भूमिका रहेगी 12 अक्टूबर को पहले और 16 अक्टूबर को दूसरे दौर की मतदान के बाद विहार में 28 अक्टूबर को तीसरे चरण के लिए वोट डाले जाएंगे विहार विधान सभा चुनाव की तीसरे दौर में 1 करूट 45 लाख से जाधा मतदाताओ की कुल तादाद में 67 लाख से जाधा महिला वोटर है तीसरे चरण में 6 दिलों की 50 विधान सभा सीटों पर कुल 808 अम्मिद्वार जोर आजमा रहे हैं इनमें 71 महिला प्रत्याशी है जबके विधान सभा चुनाव के पहले दौर में 54 और दूसरे दौर में 32 महिला उम्मिद्वार मैदान में थी विधान सभा चुनाव की तीसरे दौर में 6 जिलों की 19 विधान सभा सीटों पर महला उम्मिद्वारों की तादाद एक से ज्यादा है पटना जिले में सबसे ज़ादा नौ विधान सभा सीटों बार दीघा बांकिपूर उम्हरार पटना साहिब दारापूर मनेर और मसौडी पर एक से ज़ादा महला प्रत्याशी दावाजमा रही है बिर रुपॉर्ट राज्जिसभा टीवी पटना से समगाता कृती मिश्रा जुड़ी है कृती हमने पहले दो दोर में भी देखा महला आए बढ़ चल कर बाहर आई और पुरिशों से ज़ादा मतदान महलाओं ने किया है लेकिन टिकट देने के अगर बात करें तो बिहार विधानसवा चुनाओं में माने कि हर दल ने महिला शक्ति को नजर अंदाज किया है जी हाँ प्रिति देखिए अगर ट्रिडिशनली बात करें तो कहीं न कहीं यहाँ पर जो मेल है उनका वर्चस रहा है यह सोसाइटी एक पेट्रियाकल सोसाइटी रही है लेकिन अब चीजें धीरे-धीरे बदल रही है धीरे-धीरे महिलाएं भी आगे आ रही है टिकेत देने में भले डिस्क्रिमिनेशन हुआ लेकिन महिलाएं आगे हैं कई सीटों पर महिलाएं उमीदवार हैं और कई सीटे तो इस तरह की हैं जहां पर मेंन कॉंटेस्ट ही दो महिलाओं या तीन महिलाओं के बीच में हैं तो कहीं न कहीं अब समाज में राजनीती में वो आगे तो बढ़ रही है लेकिन अभी रास्ता लंबा है और इस बार जिस तरह से वोटिंग का पैटर्न हमने देखा पहले दूसरे चरण में हम ये कह सकते हैं कि अब महिलाओं को समझ में आ गया है कि किसी भी राजनीतिक दल क कि किसमत बनाने या बिगाडने में उनका बहुत बड़ा हाथ है और अब वो आगे ही बढ़ेंगी पीछे नहीं रहेंगी महिलाओं की बात रेलिआों में कितनी हो रही है बड़े नेता उनका जिक्र कितना कर रहा है यहां तक कि जब वोट मांगते हैं तो कहते हैं कि महिलाएं खाना ना दें अगर उनके घर के पुरुश उनके पक्ष में वोट ना दें बाकी रैलियों में हमें महिलाओं पर कितना फोकस दिखाई दे राय इस बार पिती अगर मैं लॉइन ओर की बात करूं तो यह महिलाओं के लिए बहुत बड़ी एक दिक्कत है और सिर्फ 2014 की अगर बात की जाए तो 15,000 से जादा केसिस डेजिस्टर हो गए हैं जो क्राइम अगेंस्ट विमिन हैं तो कहीं न कहीं हर पार्टी इस अंगल को भुनाने की कोशिश कर रही है और महिलाओं को सिक्यूरिटी देने की कोशिश कर रही है कि अगर उनकी सरकार सत्ता में आती है तो लॉइन ओर्डर की सिचुवेशन इंप्रूव होगी तो हर राली में लगाता हम देखते हैं कि बात होती है कि महिलाओं जो है उनकी सिक्यूरिटी उनकी जो सेफटी है वो हर पार्टी के लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी होगी साथ थी साथ अगर मैं नितिश कुमार की बात करूँ तो उन्होंने रेजरवेशन की भी बात कई है तो महिलाओं वोटरों को लुभाने के लिए और जिस तरह से वो पहले चरण और दूसरे चरण में बाहर आई है वोट डालने के लिए अब कोई भी पार्टी उनको लूस करना अफोर्ड नहीं कर सकती है बिल्कुल खृती बहुत बहुत शुक्रे आपका हमाइसा जुनने के लिए और इस तमाम जानकारी के लिए आई आगे बढ़ते हैं आरजडी प्रमुक लालो प्रसाद यादव की बेटी और नेता मीसा भारती निनो पार्टी और अपने भाईयों के लिए प्रचार में जुटी है उनकी माने तो बेहार में जाती एक सचाई बन गई है लेकिन जाती के नाम पर वोट महा गड़ बंधन नहीं बलकि एंडिये मांग रहा है प्रचार के दोरान उनसे राजडी सभा टीवी समधाता रवीन सिंग शुरान ने खास बात की आप मतलब आरजडी को इस बार लोग वोट दें कि क्या खास का रहा है लोग सभा चुनाओं को अगर आप छोड़ दे मोधी जी जो नरेंद्र मोधी जी हमारे प्रधान मंत्री हैं उन्होंने क्या सिर्फ वादे ही किये हैं जुमले आप उनके जो राश्टी अध्यक्ष है जुमला था तो अब ये बिहार के लोग को सोचना है कि किस का साथ देना इस बार भी चुनाओं वही जाती वाद क्या धारपरी होगा देखे जाती एक सच है इसको कोई नकार नहीं सकता और सबसे जादा आज की डेट में बीजेपी इसका इस्तमाल कर रही है आप अभी हमा ये मंतर हैं गिरिराज सिंग जी ने क्या जरूवत पड़ी अगर आप जाती को नहीं मुद्दा बना रहे हैं तो आपको ये कहनी कि क्या जरूवत पड़ी कि बीजेपी से कोई भी स्वर्न जाती का चीफ मिनिस्टर का उमिद्वार नहीं होगा लेकिन एफाई आर तो लाल जरूवता को घूँच दें रहे थे कि हम आपको टिवी देंगे फ्री में टीवी देंगे जिसके उपर आप मोदी जी का भाषन सुआ सकते हैं औरक्षन का मुद्दा जिए जो महान भागवद हमसे विकास के मुद्दे पर हमसे बात करें ये थी मिशा भारती जी जिनका कहना है कि इस विधान सभाज चुनाओं में RJD को पहले से ज्यादा बहुमत मिलेगा और इस बार फिर से एक बार विश्वास जनता का पैदा होगा महुआ से कैमेरावन प्रेम के साथ रवन सिंग शोरान राजे सभाज टीवी दशेरे की मौके पर बिहार के युवाव में नई उमंग देखी गई जो लोग पहली बार वोट डालने जा रहे हैं उनके भीतर इस चुनाओं को लेकर खासा उत्साह है आए देखते हैं क्या सोच रहे हैं बिहार की युवा त्योहार के इस मौहाल में भी जो लोगों के बीच चर्चा है वो चुनाओं और चुनावी मुद्धो की है मेरे साथ कुछ युवा वोटर जुड़ रहे हैं इस समय मैं उनसे जानने की कोशिश करती हूँ देखे अभी तक त्योहार का मौहल था लेगिन अब बहुत एक सीरिस बिजनिस है सीरिस इशू है आपको अपने मताधिकार का प्रयोग करना है पहली बार वोट डालेंगे कैसा लग रहा है ये जिम्मिदारी का एहसास बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा है भारत का निवान करेंगे हमको लगता है कि जो स्कॉलर स्विवधा जो भी सरकार बने ये अच्छी होनी चाहिए और इंटरनेट की भी स्विवधा अच्छी होनी चाहिए और जो हम लोग ग्रिजुएशन करके और एसे रोट पर घूम रहे हैं और हम लोग कोई रोजगार का अफसर नहीं मिल दा है तो सबसे पहले यहां सबसे बड़ी समस्य है बिरोजगारी तो ये बाओं को सबसे ज़्यादा उमीद है कि हम लोग को रोजगार मिले है आम आदमी पर कुछ खास असर तो ऐसा नहीं है फिर भी बोटरों का ध्यान देना चाहिए कि महंगाई और शिच्चा इस समय का सबसे बड़ा मुद्धा है इस पर ध्यान रखके भी बोट डाले यही हम लोग का सबसे में मुद्धा है अभी यहां तो रावन देहन के साथ लोग चाहते हैं कि महंगाई बेरोजगारी और करप्शन का भी देहन हो जाए और उनकी जिन्दगी आगे आने वाले समय में खुश हाल बन जाए पढ़ना से कैमरमें सरोच के साथ कृती मिश्रा रादसभा टीवी चुनावी सरगर्मी के बीच बिहार में भी विज़ दश्मी धूम धाम से मनाई गई मौका तोहार का था लहाज़ा चुनावी रेलिया तो नहीं देखी गई लेकिन सभी राजनेताओं ने बिहार वासियों को तोहार की बधाई जरूर दी चुनावी चर्चाओं और सरगर्मियों के बीच बिहार में भी दशेरे की धूम खूब देखी गई बुराई पर सच्चाई की जीत के इस त्योहार को बिहार वासियों ने जम कर मनाया बाजारों में रौनक दिखी तो लोगों के चेहरों पर उत्साख मौका त्योहार का था लिहास सभी नितागणों ने भी प्रचार पर थोड़ा सब विराम लगाया और सूबी के बाशिंदों को त्योहार की बधाईया दी प्रधान मंत्री ने शोशिल नेटवरकिंग साइट ट्वीटर के जरिये लिखा विजय दश्मी की हारदिक शुब कामनाएं वहीं बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार ने भी ट्वीटर के जरिये लोगों को शुब कामनाएं दी उन्हाने लिखा कि विजय दश्मी के अफसर पर आप सभी को हारदिक शुब कामनाएं वहीं आर्चेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने कुछ इस अंदाज में ट्वीट किया बुराई पर अच्छाई और फरेब पर सच्छाई की जीत के पर विजय दश्मी के अवसर पर आप सभी को हार्दिक शुब काम नाएं ब्यूरे रिपोर्ट राजी सभा टीवी और इसे के साथ फिलाल लोग तंत्रमेतना ही इजाज़त दीजे नमस्कार